हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में। bsc1stsemester math में हम आपको पढ़ा रहे हैं चैप्टर सक्सेसिव Differentiation. इस चैप्टर में बस आपको Differentiation करना है, लेकिन जब भी सक्सेसिव Differentiation की बात आती है तो इसका मतलब होता है कि कई बार लगातार Differentiation करना मतलब अवकलन करना। इसके बारे में काफ़ी कुछ हम पहले की क्लासों में बता चुके हैं। इस चैप्टर में केवल आपको वाई एन निकालना पड़ेगा, मतलब वाई एक फंक्शन होता है, उसका आपको nth derivative निकालना होता है, ठीक है। तो कई सारे क्वेश्चन पहले लग चुके हैं, इसी चैप्टर को इस क्लास में आगे और कंटिन्यू करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर क्वेश्चन हमने लिख दिया। क्वेश्चन क्या है, लिखा है find Y N. Y N ही निकालना है। जब भी सक्सेसिव Differentiation के अगर सवाल आते हैं तो वाई एन ही निकालने के लिए कहा जाता है। और ये वाई एन है क्या, तो भाई वाई यहाँ पर एक फंक्शन है और ये जो नीचे एन लगा हुआ है ना, इसका मतलब है कि इसका nth derivative निकाला गया है, मतलब एन टाइम इसका Differentiation किया गया है। और हमने आपको बताया था कि वाई एन को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, d की पावर n अपॉन में dx की पावर n। अब y का करेंगे तो यहाँ पर y लिख देंगे, मतलब फाइंड आपको ये करना है, ठीक है। अब इस तरीके से लिखे या इस तरीके से लिखे, बात वही है, ठीक है। और अब यहाँ पर फंक्शन आपको y दे रखा है कितना, cos ax plus b दे रखा है, और एक फंक्शन और दे रखा है cos ax दे रखा है। दोनों का आपको क्या करना है, nth derivative निकालना है। तो देखिए कैसे निकालेंगे, यहाँ पर पहले डालेंगे सॉल्यूशन, पहले क्या करेंगे इसका निकालेंगे और इसके बेस पर इसका निकाल लेंगे nth derivative, ठीक है। तो हमने क्या लिखा सॉल्यूशन में, पहले तो जो गिवन में फंक्शन दे रखा है उसे लिख लेते हैं। क्या दे रखा है, y बराबर cos ax plus b ये दे रखा है। अब देखिए हमने आपको बताया था कि nth derivative को निकालने से पहले वो आप कैसे फाइंड करेंगे, इससे पहले आपको उसका एक बार Differentiation करें, टू टाइम Differentiation करें, थ्री टाइम करें, और इनको देखकर ही हम nth time निकालते हैं, ठीक है। तो ये फंक्शन है, पहले इसका वन टाइम Differentiation करेंगे तो y का कितना हो जाएगा, y1 हो जाएगा। जैसे कि y का जब आप Differentiation करते थे ट्वेल्थ में तो ऐसे तो लिखते थे dy upon dx, ऐसे तो लिखते थे, और dy over dx को हम y1 लिखेंगे, ठीक है। पिछले क्लास में कई सारे सवाल लगवाए तो वहां पर आपने देखा भी होगा कि वन टाइम Differentiation के लिए y को y1, दोबारा करेंगे तो y2, ठीक है। अब देखिए cos का Differentiation कितना होता है, cos x का Differentiation होता है माइनस का साइन, तो भाई माइनस का साइन लिख दिया, एंगल में जो है वैसा ही लिखा रहने दिया। अब ये x तो है नहीं, ये तो ax plus b है, तो ax plus b का दोबारा करेंगे तो जब दोबारा करेंगे तो a आ जाएगा, क्योंकि x का देखो a constant है, x का वन हो जाएगा, b का जीरो हो जाएगा क्योंकि b constant है, तो कितना बचेगा, केवल a बचेगा। मतलब इस वाले क्वांटिटी का, इस वाले फंक्शन का दोबारा करेंगे तो दोबारा करेंगे तो कितना आएगा, केवल ए आएगा, ठीक है। तो ये हमारा पहली बार Differentiation हो गया। अब क्या करेंगे, इसका दोबारा करेंगे तो दोबारा करेंगे तो वाई वन का कितना हो जाएगा, वाई टू हो जाएगा। अब ये माइनस लगाए तो माइनस तो भाई ये ऐसा ही रहेगा, और अब ये साइन एक्स का हो गया, थोड़ी देर के लिए इसे एक्स मान लीजिए, तो साइन एक्स का Differentiation कितना होता है, कॉस एक्स होता है, लेकिन यहाँ एक्स नहीं है, एक्स की जगह पर क्या है, ए एक्स प्लस बी है, ए ये तो कांस्टेंट है तो ये तो ऐसा ही रहेगा। लेकिन अब आप इसका ये वाली क्वांटिटी का फिर से करेंगे ए एक्स प्लस बी का, तो फिर से ए बचेगा, एक्स का वन हो जाएगा, बी का जीरो हो जाएगा, मतलब फिर से क्या बचेगा यहाँ पर ए बचेगा। ए एक पहले से है, मल्टीप्लाई में ए एक और हो जाएगा तो ए और ए कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर हो जाएगा। तो हमने इस तरीके से ए स्क्वायर लिख सकते हैं। ऐसे ही आप चाहें तो थर्ड निकाल सकते हैं, तीसरी बार डेरिवेटिव भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे, वाई टू का वाई थ्री हो जाएगा, माइनस जैसा है वो भी वैसा रहेगा। अब कॉस का क्या होता है, माइनस का साइन होता है, और ये वाला वाले इसका माइनस का माइनस और माइनस प्लस बना देगा, फिर से साइन मिल जाएगा, मतलब ये वाला स्टेप आपको मिल जाएगा, बस माइनस हट जाएगा और यहाँ पर ए क्यूब हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमने दो इसके डेरिवेटिव निकाल लिए। ज़्यादा से ज़्यादा आपको दो या तीन निकाल कर दिखा दीजिएगा, जिससे कि nth derivative हम निकाल लें। अब हमने इस तरीके से एंड सो ऑन लगा दिया कि इसी तरीके से प्रोसेस जो है हमारा आगे तक चलता रहेगा। थर्ड डेरिवेटिव में ऐसे निकाल सकते हैं, फोर्थ निकाल सकते हैं, फिफ्थ निकाल सकते हैं। तो इसी तरीके से हम वाई एन निकाल लेंगे, ठीक है। वाई एन का मतलब क्या है, डी की पावर एन अपॉन में डी एक्स की पावर एन, और ये वाई का कर रहे हैं तो यहाँ वाई आ गया। इसको इस तरीके से भी लिखा जा सकता है, ठीक है। तो वाई एन का कैसे करेंगे, देखिए आपको हमने बताया था कि nth derivative निकालने के लिए किन किन चीज़ों को देखा जाता है। कहाँ से शुरू करेंगे, वन से शुरू करेंगे। देखिए फंक्शन नहीं देखना है, फंक्शन को छोड़कर जहां से आपने पहला डेरिवेटिव करना शुरू किया है, मतलब जहां से आपने पहला Differentiation करना शुरू किया है वहां से देखते हैं। तो पहला Differentiation ये है, दूसरा ये है, ठीक है। इसी तरीके से तीसरा चौथा भी होगा। इसमें क्या लगा है, माइनस, इसमें क्या लगा है, माइनस। तो क्या हम nth derivative में भी माइनस लगा दें? नहीं, अभी बताएंगे क्यों। अब यहाँ पर देखिए साइन है, इसमें दे रखा है कॉस, तो nth derivative में क्या होगा, तो, तो बड़ी कंफ्यूजन हो गई कि इसमें साइन दे रखा है, इसमें कॉस दे रखा है, तो भाई nth में क्या होगा, साइन होगा या कॉस होगा या कुछ और होगा, पता ही नहीं है, ठीक है। इसमें angle A x plus B है, angle A x plus B है, तो इतना तो कंफर्म है कि इसमें भी एंगल जो है वो इतना ही रहेगा ए एक्स प्लस बी। उसके बाद देखिए इसमें ए की पावर कितनी है, एक है, इसमें ए की पावर कितनी है, टू है। ऐसे थर्ड डेरिवेटिव निकालेंगे तो उसमें ए की पावर कितनी होगी, तीन होगी। यानी इसी तरीके से जो nth term होगा इसमें भी क्या होगा, ए की पावर एन हो जाएगी। देखिए वन टाइम था तो वन पावर टू था तो टू पावर, और ऐसे ही एन होगा तो एन पावर हो जाएगी ए की, ठीक है। लेकिन यहाँ पर नहीं समझ में आ रहा है हम क्या लिखें, तो एक तरीका बताते हैं, इसको हम चेंज करेंगे किसमें, ए एस टी सी के फॉर्मूले में। तो देखिए हम इसको क्या लिखा है, ये ए जैसा है वो तो वैसा रहेगा, ये वाला जो टर्म है माइनस का sine A x plus B, इसको हम फॉर्मूले में चेंज करेंगे। तो आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा कि cos, cos pi by two plus A x plus B. भाई हमने ये क्या लिख दिया, कुछ समझ में नहीं आया, देखिए ध्यान से। पाई बाई टू का मतलब क्या होता है, 90 होता है। यहाँ पर लिखा है, इसको आप मान लीजिए थीटा, तो ये क्या लिखा है, कॉस 90 प्लस थीटा। अब इसके लिए आपको ए एस टी सी आना बहुत ज़रूरी है। ये लीजिए हमने ए एस टी सी बना दी, आपने पढ़ी होगी टेंथ क्लास से ही पढ़ी होगी, A S T C, tenth में इलेवेंथ में आई, I hope आपने पढ़ी होगी, ठीक है। ये ए एस टी सी होती है, यहाँ पर जीरो डिग्री एंगल होता है, यहाँ पर 90 डिग्री होता है, यहाँ पर 180 डिग्री होता है, यहाँ पर 270 डिग्री होता है और फिर से यहाँ पर 360 डिग्री होता है। अगर हम ऐसे सीधा सीधा चले, जीरो से स्टार्ट करते हैं, ठीक है, जीरो से स्टार्ट करेंगे, अगर हम सीधा सीधा पूरा चलेंगे सर्कल, पूरा सीधा सीधा चक्कर लगाएंगे तो बीच में क्या लगा होगा, प्लस, ठीक है, प्लस सीधा चलने का मतलब है प्लस होगा। और अगर हम इसी जगह पे यहाँ से चलना शुरू करें जीरो से उल्टा, तो उल्टा का मतलब क्या है, माइनस होगा। तो यहाँ पर क्या लिखा है, कॉस 90 प्लस थीटा है। तो फॉर्मूला हम आपको बताते हैं, कॉस 90 प्लस थीटा। देखिए 90 पहली बात प्लस लगा है, इसका मतलब है सीधा चलना है। तो यहाँ पर देखिए कॉस आप यहाँ पर पहुंचे 90 पर और 90 में क्या है, प्लस थीटा है। तो आप जब सीधा सीधा चले तो 90 प्लस थीटा आप कहाँ पर आ गए, दूसरे वाले चतुर्थांश में आ गए। इतना तो पता होगा कि ये पहला चतुर्थांश होता है, ये दूसरा होता है, ये तीसरा होता है और ये चौथा होता है। तो आप जब सीधा सीधा चले तो कॉस 90, केवल इतना देखिए 90 प्लस थीटा, तो 90 सीधा सीधा चले, 90 ये है, प्लस थीटा का मतलब है एक और आगे आ गए। तो यहाँ पर किस में आए आप, दूसरे वाले चतुर्थांश में आए। और दूसरे वाले चतुर्थांश का मतलब है कि यहाँ पर एस लिखा है, इस एस का मतलब होता है कि यहाँ पर साइन और कॉसेक, ये दो हमारे ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन पॉजिटिव होते हैं, बाकी सारे नेगेटिव होते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर टी लिखा हुआ है, टी का मतलब होता है यहाँ पर इस वाले तीसरे चतुर्थांश के लिए टेन और कॉट, ये दोनों हमारे पॉजिटिव रहेंगे, बाकी सारे क्या होंगे, नेगेटिव हो जाएंगे। और इसी तरीके से सी लिखा है यहाँ पर, सी का मतलब है यहाँ पर कॉस और सेक, ये दोनों पॉजिटिव होंगे, बाकी सारे नेगेटिव होंगे। और यहाँ पर ए, ए का मतलब होता है ऑल पॉजिटिव। जितने भी छह हमारे ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन होते हैं, sine, cos, cosec, tan, cot, ये सारे जो छह ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन होते हैं उसमें यहाँ पर अगर आप पहले चतुर्थांश में हैं तो पहले में सारे कैसे होंगे, पॉजिटिव होते हैं। तो यहाँ पर क्या है, कॉस 90 प्लस थीटा, तो 90 में आप यहाँ पर गिरे, इसका मतलब इस सेकंड वाले में आए तो यहाँ पर इसका मतलब है कि इसमें साइन और कॉस एक पॉजिटिव होगा, लेकिन ये क्या है, ये तो भाई कॉस है, ना ही ये कॉसेक है ना ही ये साइन है। तो जब ये है ही नहीं तो क्या आएगा, ये भाई निगेटिव में आएगा, तो भाई माइनस लगा दिया। और एक बात याद रखिएगा कि 90 और 270 पर जो है वो ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन चेंज होते हैं, लेकिन 180 और 360 पे चेंज नहीं होते हैं। जैसे कि अगर ये कॉस है, ठीक है, निगेटिव और पॉजिटिव ये तो आपको इस ए एस टी सी से पता चल जाएगा, लेकिन इतना याद रखिएगा अगर हम एंगल ले रहे हैं 90 या 270 तो फंक्शन चेंज होगा, मतलब यहाँ पर कॉस है तो कॉस का क्या हो जाएगा, साइन हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमने लिख दिया साइन एक्स। अगर यहाँ पर क्या होता, साइन होता तो उसे कॉस कर देते। तो इस तरीके से 90 और 270, अगर यहाँ पर 90 होगा या 270 डिग्री होगा तो वो चेंज करेगा, लेकिन अगर इसी जगह पर यहाँ पर 180 डिग्री हो तो क्या करेंगे, या 360 डिग्री हो तो क्या करेंगे कि कॉस को कॉस में ही रहने देंगे और माइनस और प्लस का किससे पता करेंगे, इस ए एस टी सी से, ठीक है। तो यहाँ पर साफ साफ हमने देख लिया कि cos 90 डिग्री प्लस थीटा कितना होता है, माइनस का साइन थीटा होता है। थीटा चल रहा है तो यहाँ पर हम भी क्या लगा लेंगे, थीटा ही लगा लेंगे। तो ये हमने सही लिखा है ना, देखिए cos 90 प्लस थीटा, थीटा का मतलब यहाँ पर पूरा ए एक्स प्लस बी से है, तो cos 90 प्लस थीटा क्या होता है, माइनस का साइन थीटा होता है, सही लिखा है, तो ये फॉर्मूला हमारा सही है, ठीक है। और मल्टीप्लाई में इसमें क्या चल रहा है, ए चल रहा है, तो ए लगा दिया। तो इस तरीके से हमने चेंज कर दिया। अभी हम इसको क्यों चेंज कर रहे हैं अभी आपको समझ में आएगा जब हम इसका nth derivative निकालेंगे। उसके बाद इसी तरीके से इसको भी चेंज करेंगे। यहाँ पर देखिए दिस इम्प्लाइड दैट लगाया, यहाँ पर क्या चल रहा है, अब माइनस का कॉस आपको चाहिए, तो हमने क्या किया, यहाँ पर लिखा cos pi by two pi by two plus A x plus B. अब ये देखिए क्या ये लाइन आपकी समझ में आई, यहाँ पर हमने क्या किया, देखिए इसका इसके जैसे बनाने की कोशिश करी, लेकिन अगर आप इसमें देखेंगे तो ये वाला टू ये वाला टू कैंसिल हो जाएगा, केवल कितना बचेगा, पाई बचेगा। और पाई का मतलब होता है 180। देखिए 90 डिग्री का मतलब है पाई बाई टू और 180 का मतलब होता है पाई, ऐसे ही इसका मतलब होता है 360 का टू पाई होता है। तो कहने का मतलब है कि यहाँ पर इसका मतलब है कि पाई प्लस थीटा लिखा है, क्या लिखा है, पाई प्लस थीटा, इसका मतलब है 180 प्लस थीटा। तो भाई इसका भी फॉर्मूला देख लीजिए कि कॉस 180 प्लस थीटा कितना होता है। देखिए पहली बात 180 है तो कॉस तो चेंज नहीं होगा, कॉस का कॉस ही रहेगा। अब आगे प्लस और माइनस देख लेते हैं क्या आएगा। सीधा प्लस लगाए, सीधा सीधा चल रहा है, तो मतलब आप यहाँ पर 180 पे आए, सीधा सीधा ऐसे आए तो आप गिरे आके थर्ड वाले चतुर्थांश में। तो थर्ड वाले में क्या होता है, टेन और कॉट, क्या होता है, टेन और कॉट हमारा पॉजिटिव होता है, बाकी सारे नेगेटिव होते हैं। तो ये तो भाई कॉस है, ये ना ही टेन है ना ही कॉट है, तो मतलब कि ये क्या हो जाएगा हमारा, नेगेटिव हो जाएगा। तो देख लीजिए कॉस 180 प्लस थीटा कितना होता है, माइनस का कॉस थीटा, सही है। कॉस 180 प्लस थीटा कितना है, माइनस का कॉस थीटा, मतलब ये भी फॉर्मूला हमारा सही है। इसमें अगर आप देखेंगे तो हमने ऐसा क्यों किया, यहाँ पर पाई बाई, अगर पाई बाई टू में वन से मल्टीप्लाई कर दे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यहाँ पर वन टाइम है, यहाँ पर टू टाइम कर दिया और टू करा तो नीचे अपॉन में भी टू लगा दिया, जिससे टू से टू कैंसिल हो जाए और एक सौ अस्सी प्लस थीटा बन जाए, ठीक है। वन टाइम था, टू टाइम है, प्लस में जैसा ए एक्स प्लस बी है इसमें है वैसा ही इसमें है। अब यहाँ पर क्या चल रहा है, ए स्क्वायर है तो इसको नहीं चेंज करेंगे, हमने फॉर्मूला केवल इतने पर लगाया, कितने पर लगाया, इसको केवल चेंज करके इसमें लिख दिया। आप चाहें अगर आपको ना याद रहे, ये इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है, ना याद रहे इस तरीके से आप दोनों फॉर्मूले यहाँ पर लिख लीजिएगा। और अगर आपको ज़्यादा दिक्कत है, ए एस टी सी नहीं आती है, तो आप ये भी पूरा सर्कल बना सकते हैं जैसा हमने पूरा इसके बारे में डिस्क्राइब कर दिया, ठीक है। तो ये हमारा बन गया। अब हम इसका एन डेरिवेटिव कैसे निकालेंगे, ये तो निकाल लिया ए की पावर वन, ए की पावर टू, तो इसमें ए की पावर कितनी होगी, एन होगी। इसका निकालते हैं, देखिए इसमें भी कॉस है, वन वाले में, वन वाले में कितना है, कॉस है, टू टाइम Differentiation किया तो इसमें भी क्या है, कॉस। तो ऑब्वियसली जब हम एन टाइम Differentiation करेंगे तो उसमें भी क्या आएगा, कॉस ही आएगा। लिख दिया कॉस। आगे देखिए यहाँ पर भी pi by two one time है, यहाँ pi by two two time है। अगर थर्ड वाला डेरिवेटिव आप निकालेंगे तो वहां पर pi by two three time आएगा। तो इसी तरीके से जब वन है तो वन टाइम, टू है तो टू टाइम, तो इसी तरीके से एन होगा। जब एंथ डेरिवेटिव निकालेंगे तो यहाँ पर एन टाइम आ जाएगा पाई बाई टू, और आगे का इसमें तो हमारा सेम है तो ऑब्वियसली एन टर्म में भी सेम ही होगा, तो प्लस करके ए एक्स प्लस बी लिख दिया और इस तरीके से ये थोड़ा सा गैप करके लिख देते हैं मल्टीप्लाई में ए की पावर एन, और ये हमने निकाल कर आपको दिखा दिया है वाई एन। इस तरीके से हम निकालते हैं एंथ डेरिवेटिव वाई का, ठीक है। वाई फंक्शन चल रहा था तो इस तरीके से निकाला। जब भी अगर इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं तो अगर आपको यहाँ पर चीज़ें अलग दिख रही हो, जैसे कि हमेशा साइन और कॉस मतलब ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन होते हैं उसी में अलग अलग चलता है, तो यहाँ पर कंफ्यूजन थी कि साइन लें या कॉस लें, तो ऐसे तो डिसाइड कर नहीं सकते, तो हमने इसको एक जैसा बनाने की कोशिश करी। और एक जैसा कैसे बनाएंगे, ए एस टी सी का यूज़ करके। तो ए एस टी सी की यूज़ करके हमने फॉर्मूले के अकॉर्डिंग फॉर्मूला लगा दिया और अब हमें साफ साफ दिख रहा है कि दोनों चीज़ें सेम हैं। अब हम इसका एन डेरिवेटिव भी निकाल सकते हैं, तो निकाल दिया, ठीक है। तो आप क्या करें, इसको उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। ऐसे इसमें एक फंक्शन और दे रखा है y बराबर cos a x, इसमें और इसमें अंतर क्या है, दोनों सेम है, बस इसमें क्या दे रखा है, एंगल चेंज दे रखा है। यहाँ पर एंगल में ए एक्स प्लस बी है, इसमें एंगल में ए एक्स है, तो कोई दिक्कत नहीं है। मतलब कि जैसा हमने इसे सॉल्व किया है सेम इसी तरीके से ये भी सॉल्व होगा। बस क्या होगा, आंसर में इसमें ए एक्स प्लस बी आएगा और इसके आंसर में एंगल में केवल ए एक्स आएगा। तो हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे वाई बराबर दे रखा है कॉस ए एक्स, तो यहाँ पर इस तरीके से हम सिमिलरिटी करके भी तो लिख सकते हैं।
तो जी हाँ, सिमिलरली करके भी लिख सकते हैं। आप चाहें तो इसका कर लीजिए, टू टाइम Differentiation कर लीजिए, वाई एन निकाल लीजिए, लेकिन जब हमें साफ साफ दिख रहा है तो क्यों ही हम दो तीन लाइनें लिखें, ठीक है। लिखना चाहें फिलहाल आप कर सकते हैं कि पहले कॉस का माइनस का साइन किया, फिर फिर से हमने साइन को कॉस किया, फिर आप ये फॉर्मूला बनाइएगा, सबको सेम रहेगा। बस जहां जहां पर ये एंगल चल रहा है ना उसकी जगह पर बस ए एक्स एंगल चलेगा। तो हमने ये सारा ना लिख के सिमिलरली करके लिख देंगे कि वाई एन जब निकालेंगे तो कितना आएगा, यहाँ पर आ जाएगा cos n pi by two plus a x into में ए की पावर एन, ये आ जाएगा हमारा वाई एन। तो देख लीजिए ध्यान से, पूरा सेम है, बस एंगल को चेंज कर दिया इसके अकॉर्डिंग। तो समझ में आपको आ गया होगा कि इस तरीके से हम वाई एन कैसे फाइंड आउट करते हैं। इसका आप स्क्रीनशॉट पूरा ले लीजिए। अब एक क्वेश्चन हम आपको देते हैं, यहाँ पर हम लिख देते हैं क्वेश्चन अगला, ठीक है। इसमें भी आपको वाई एन ही निकालना है और फंक्शन है आपके लिए y बराबर sine A x plus B और एक और फंक्शन दे दे रहे हैं y बराबर साइन ए एक्स, ठीक है। सेम इसी की तरह से सवाल है, बस यहाँ पर क्या चल रहा है, कॉस चल रहा है, इसमें क्या चल रहा है, साइन चल रहा है, तो सेम इसी तरह से लगेगा। ये भी तो देख लीजिए ध्यान से, लगवा भी देते हैं। अगर आप लगाना चाहें तो वीडियो को यहीं पर पॉज कर दीजिएगा, बंद कर दीजिए और खुद लगा कर देखिए और कमेंट करके बताइएगा कि क्या आपने खुद लगा कर देखा। और फिर आप लास्ट में जब हम इसे लगवा दें तो चेक कर लीजिएगा कि क्या आपका आंसर सही आ रहा है कि नहीं। पूरा इसी तरीके से चलेगा, बस जहाँ पर कॉस है वहाँ पर साइन चलेगा, बस इतना करना है। तो सबसे पहले गिवन में हम लिख लेते हैं, क्या दे रखा है, y बराबर sine A x plus B लिख लिया, वन टाइम Differentiation, तो वाई वन बराबर कितना आ जाएगा, साइन का हो जाएगा cos A x plus B, इसका दोबारा करेंगे तो मल्टीप्लाई में ए आ जाएगा, फिर करेंगे तो वाई टू हो जाएगा, कॉस का कितना हो जाएगा माइनस साइन, फिर ए एक्स प्लस बी, अब ये मल्टीप्लाई में ए जैसा है वो तो वैसे ही रहेगा, यहाँ पर ए एक्स प्लस बी का दोबारा करेंगे तो ए के और आएगा और ए और ए कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर हो जाएगा। तो इसी तरीके से ये प्रोसेस हमारा चलता रहेगा। यहाँ पर डायरेक्ट अब हम वाई एन निकाल लेंगे, फिर से वही दिक्कत है, इसमें चल रहा है कॉस, इसमें चल रहा है साइन, तो आखिरकार हम ले क्या वाई एन में, तो सेम वही प्रोसेस है, इसे भी हम ए एस टी सी में चेंज करेंगे फॉर्मूले में। तो this imply that लगाया, देखिए यहाँ पर cos A x plus B चाहिए तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं sine pi by two plus A x plus B. क्या हम इस तरीके से इसे लिख सकते हैं, मल्टीप्लाई में ए है तो ए लगा रहने दिया। क्या हम इसको इस तरीके से लिखते हैं, देख लीजिए ध्यान से, अभी चेक भी करके दिखा दे रहे हैं। क्या लिखा है, साइन एक, अ, ninety plus theta, pi by two का मतलब क्या होता है नाइन्टी, तो साइन नाइन्टी प्लस थीटा कितना होता है, यहाँ लिख लीजिएगा कि साइन नाइन्टी प्लस थीटा कितना होता है, फिलहाल नाइन्टी है तो साइन का तो चेंज होगा, क्या हो जाएगा, कॉस हो जाएगा। अब प्लस और माइनस देख लेते हैं, ये है हमारा नाइन्टी प्लस थीटा, तो प्लस थीटा इसमें जाएगा, तो इसमें साइन और कोसेक क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, और ये क्या है, ये तो साइन है ही, तो जाहिर सी बात है ये कैसा होगा, पॉजिटिव ही होगा। तो देख लीजिए कि साइन 90 प्लस थीटा कितना लिखा है, इधर कॉस थीटा लिखा है ना, तो यानी ये फॉर्मूला ठीक है। उसके बाद इसको हम लिख सकते हैं, इसे हमने लिखेंगे साइन, यहाँ पर लिख दिया two into pi by two plus A x plus B, और मल्टीप्लाई में जैसा ये स्क्वायर चल रहा है उसे वैसा रहने दिया। देखिए ये क्या लिखा है, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा, पाई बचेगा, पाई का मतलब 180, तो ये लिखा हुआ है साइन 180 प्लस थीटा, तो साइन 180 प्लस थीटा कितना होता है, पहली बात प्लस है तो सीधा चलेंगे, दूसरी बात 180 है तो ये फंक्शन चेंज नहीं होगा, साइन का साइन ही रहेगा, बस प्लस और माइनस देख लेते हैं। 180 प्लस थीटा है तो ये 180 है प्लस थीटा, यानी कि आप तीसरे वाले चतुर्थांश में जाएंगे तो इसमें टेन और कॉट पॉजिटिव होते हैं, लेकिन ये क्या है, साइन है, ना ही ये टेन है ना ही ये कॉट है, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। तो देखिए क्या लिखा, साइन 180 प्लस थीटा कितना लिखा है, माइनस का साइन थीटा, यही तो है माइनस का साइन थीटा, तो मतलब कि ये वाला फॉर्मूला भी हमने सही तरीके से खोल दिया। अब देखिए यहाँ पर पाई बाई टू कितना है, वन टाइम, यहाँ टू टाइम है, तो जाहिर सी बात है कि एंथ टर्म में क्या होगा, एन टाइम होगा, और इसमें भी साइन है, इसमें भी साइन है, तो भाई ऑब्वियसली वाई एन वाले टर्म में भी क्या होगा, साइन होगा, तो ये आ जाएगा आपका sine n pi by two plus A x plus B. और अब देखिए यहाँ पर ए की पावर वन है, दूसरे वाले में ए की पावर टू है, तो एन में क्या हो जाएगी, ए की पावर एन हो जाएगी। ये आपको निकाल कर दिखा दिया हमने इसका एंथ डेरिवेटिव। और उसके बाद इसमें दूसरा दे रखा है y बराबर साइन ए एक्स, इसमें भी वही करना है, केवल एंगल चेंज दे रखा है। तो आप यहाँ पर लिख लीजिएगा कि y बराबर दे रखा है साइन ए एक्स, और यहाँ पर सिमिलरली लिख लीजिए, सिमिलरली यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि इसका वाई एन जो आएगा वो आएगा कि sine n pi by two, यहाँ पर आपका आ जाएगा n pi by two plus A x into में ए की पावर एन। तो इस तरीके से हमने इस क्लास में दो क्वेश्चन लगवाए, लेकिन ये ऐसे क्वेश्चन है ये एग्जाम में पूछ लिए जाएंगे। बच्चे यहीं पर कंफ्यूज होते हैं कि अब हम एन डेरिवेटिव कैसे करें इसका, तो इसीलिए इसमें आपको ए एस टी सी आना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले आप इस पूरे का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ये दोनों क्वेश्चन जो हैं अच्छे से आपको हमने समझा दिए हैं। अगर आपके पास कोई भी अनसॉल्व है, बुक वगैरह है, तो आप प्रैक्टिस करके देखिएगा और आप बताइएगा कमेंट करके कि क्या आपको इतना समझ में आ गया या नहीं आया। और हमने कोशिश करी है कि ए एस टी सी आपको पूरी बता दे। इस ए एस टी सी से कई सारे फॉर्मूले बन जाते हैं, ठीक है। तो ए एस टी सी भी आना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको नहीं आती है तो थोड़ी गंभीर बात है, और नहीं आती है तो ज़्यादा भी टेंशन मत लीजिए, बीच बीच में जहाँ जहाँ पर एस टी सी लगती है वहाँ वहाँ पर हम आपको बता देते हैं। जैसे कि यहाँ पर एस टी सी लगी, पूरी ही लगभग पूरी हमने आपको एस टी सी बता दी, बस फॉर्मूले नहीं बताए। मेन एस टी सी का काम होता है इसे समझना कि ए क्या है, एस क्या है, टी क्या है, सी क्या है, चलते कैसे, प्लस कहाँ होता है, माइनस क्या होता है, केवल इतना समझना होता है, जो कि हमने आपको बता दिया। अब कुछ और क्वेश्चन हैं उन्हें भी बता देते हैं। तो उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन ये लिखा है और ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या दे रखा है, फंक्शन दे रखा है y बराबर sine A x plus cos A x, और इसमें प्रूवमेंट करने के लिए कहा जा रहा है, मतलब जो आंसर है वो दे रखा है, इसका nth derivative आपका कितना निकलेगा, वाई एन बराबर कितना निकला है, ए की पावर एन अंडर रूट में वन प्लस माइनस वन की power n sine two A x. मतलब ये जो y function है इसका nth derivative आपका इतना आना चाहिए, ये आपको ट्रू, प्रूफ that करके बताना होगा। इसी तरीके से ये क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है या ऐसे भी आ सकता है, तो हमने और करके लिख लिया, दोनों है ही एक जैसे, बस इसमें फंक्शन को y माना है, इसमें फंक्शन को u मान लिया। उसके बाद देखिए इसमें जो हमारा nth derivative है, nth derivative निकालेंगे, इसमें n की जगह पर r मान लिया है, मतलब r derivative निकालेंगे, rth derivative, लेकिन बस करते वैसा ही है जैसा इसमें करेंगे। उसके बाद क्या किया है यहाँ पर, इसमें कांस्टेंट हमारा a चल रहा है, इसमें कांस्टेंट कितना कर दिया, देखिए n constant कर दिया, और इसमें अंडर रूट लगाए, उसमें पावर वन बाई टू लगा दी, तो वन बाई टू का भी मतलब तो हमारा अंडर रूट ही होता है। कुल मिलाकर बच्चे को गुमराह करने के लिए, या हम ऐसा कह सकते हैं कि बच्चे को थोड़ा सा डराने के लिए, क्योंकि आप लोग क्या करेंगे, क्वेश्चन तो ये पढ़कर जाएंगे और इसकी जगह पर आ गया अगर ये क्वेश्चन, तब क्या करेंगे, तब आप सोचेंगे कि हाँ कुछ देखा देखा सा तो लग रहा है ये क्वेश्चन, लेकिन जैसा कराया गया था वैसा नहीं है। तो थोड़ा सा पेपर को टफ बनाने के लिए या थोड़ा सा बच्चे को गुमराह करने के लिए ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। केवल क्या होता है, उनको जिस तरीके से जैसे आपने y से माना होगा वो किसी और तरीके से मान लिया, जैसे इसमें u से मान लिया हो, ज़रूरी नहीं है आपके एग्जाम में u से ही आए, कुछ अदर कांस्टेंट से भी, सॉरी कुछ अदर वेरिएबल से मानकर भी आ सकता है। तो घबराइएगा नहीं, जैसा कि हमने आपको कॉन्सेप्ट समझा रहे हैं, इसलिए हम आप कई क्लासेस में कहते रहते हैं कि मैथ के पेपर में आपको क्या करना है, जो भी हम आपको क्वेश्चन सॉल्व कराते हैं उसके कॉन्सेप्ट समझने हैं कि आखिरकार किस स्टेप बाय स्टेप से सवाल को सॉल्व किया जा जाता है। जैसे कि वाई एन फाइंड आउट करने के लिए कहा गया, यहाँ you are find out करने के लिए कहा गया, कोई दिक्कत नहीं है। हमने आपसे जैसा सवाल समझाया है कि nth derivative कैसे निकालते हैं, पहले वन टाइम Differentiation, फिर टू टाइम Differentiation, फिर थ्री टाइम Differentiation, उसके बाद ही उसके बेस पर nth time Differentiation करते हैं। तो इसीलिए हम कई क्लासों में ये बात कहते हैं और आपको ये बात समझनी भी पड़ेगी कि आपको क्या करना है, कॉन्सेप्ट पर ध्यान देना है। जो हम कॉन्सेप्ट आपको बता रहे हैं कि किस तरीके से सवालों को सॉल्व कर रहे हैं, सवाल पर तो ध्यान दीजिए कि किस तरीके से सॉल्व हो रहा है, लेकिन उसके अलावा भी यहाँ पर इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि सवालों को जब हम सॉल्व कर रहे हैं इसमें लग क्या रहा है, क्या मेथड लग रहा है, किस तरीके से ये सॉल्व हो रहा है, जिससे कि इसके अलावा अगर कोई अदर तरीके से सवाल आ गया तब आप उसे भी उसी तरीके से सही तरीके से लगा पाए जिसे आपने ऐसे लगाया था, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, इसे आप लगाते काफ़ी इंपॉर्टेंट है 16 में और हमारा 19 में ये क्वेश्चन आया हुआ है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसमें भैया वाई एन जब भी प्रूवमेंट में आता है तो वो क्वेश्चन वैसे भी इंपॉर्टेंट होते हैं, कई सारे आगे भी बताएंगे। तो इसे कैसे लगाएंगे, वही तरीका हमारा। सबसे पहले फंक्शन ये दे रखा है तो फंक्शन हम लिख लेते हैं गिवन में y बराबर दे रखा है साइन ए एक्स प्लस का कॉस ए एक्स दे रखा है। आप चाहें तो ये वाला भी लगा सकते हैं, सेम इसी तरीके से लगेगा, बस आप जब इसे क्वेश्चन नोट कर रहे हो तो और करके क्वेश्चन दोनों लिख लीजिएगा, सॉल्व केवल हम एक ही करवा दे रहे हैं, ये वाला, ये वाला भी सेम इसी तरीके से लगेगा, बस कांस्टेंट एन लगा लीजिए। वाई माना था इसमें यू मान लिया, nth derivative निकाला, एन की जगह इसमें आर लिखा है, बस इतना सा करना है। तो एक लगा दे रहे हैं क्वेश्चन, लेकिन दोनों लिख लीजिएगा, ठीक है। Y लिखा था फंक्शन लिख दिया। अब इसका क्या करेंगे, एक बार Differentiation तो y वन आ गया, साइन का क्या होता है Differentiation, कॉस हो जाएगा। अब ये कॉस हो गया, लेकिन ये ए एक्स है, एक्स तो है नहीं, ए एक्स का दोबारा होगा तो मल्टीप्लाई में क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा, एक्स का वन हो जाएगा, फिर प्लस लगाया, ठीक है। लेकिन प्लस से पहले देखिए कॉस का Differentiation कितना होता है, माइनस का साइन, और माइनस और प्लस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो ये आ जाएगा साइन ए एक्स। अब फिर से ये ए एक्स का दोबारा होगा तो मल्टीप्लाई में क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा। ये कर दिया। उसके बाद देखिए दोबारा करेंगे एक बार, तो ये वाई टू हो गया, कॉस का क्या हो जाएगा, माइनस का साइन हो जाएगा, लिख दिया। मल्टीप्लाई में ये जैसा है वो तो वैसा रहेगा, लेकिन ए एक्स का दोबारा फिर से करेंगे तो फिर से एक ए और आएगा, तो एक ए और ए कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर हो जाएगा, माइनस लगाया। साइन का क्या हो जाएगा, साइन का हो जाएगा कॉस ए एक्स, और फिर से ये ए एक्स का दोबारा करेंगे तो फिर से ए बचेगा, तो ए इंटू ए कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर हो जाएगा। ऐसे ही आप थर्ड टाइम निकाल सकते हैं, फोर्थ टाइम निकाल सकते हैं, टू टाइम निकाल लिया इनफ है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से एंड सो ऑन हमने यहाँ पर लगा दिया है, वाई एन निकालेंगे। वाई एन में देखिए यहाँ पर, अब आप देखिए कंफ्यूज फिर से होंगे, यहाँ पर क्या है कॉस, यहाँ पर क्या है माइनस साइन, यहाँ पर क्या है माइनस साइन, यहाँ पर क्या है कॉस। फिर कंफ्यूजन क्रिएट कर रहे हैं, कर होगी कि वाई एन में आखिरकार क्या आएगा, साइन आएगा या कॉस आएगा, समझ में ही नहीं आ रहा है। ये जो ए वाले टर्म है वो तो आप लिख देंगे कि यहाँ पर वन वन है तो यहाँ पर क्या होगा, देखिए वन वाले में वन पावर है, टू वाले में टू पावर है, तो जाहिर सी बात है थ्री में थ्री पावर होगी एक ही, फोर में फोर पावर होगी, एन में एन पावर होगी। लेकिन ये वाले जो है ये दिक्कत कर रहे हैं, यहाँ पर आखिरकार क्या आएगा, तो ये भी एस सी सी के फॉर्मूले से होगा। देखिए यहाँ पर हमने यहाँ पर लगाया this imply that.
कॉस ए एक्स का फॉर्मूला तोड़ेंगे। हमारा ए एस टी सी में हमने आपको बताया कि साइन 90 प्लस थीटा, थीटा का काम यहाँ कौन कर रहा है, ए एक्स कर रहा है, तो ए एक्स लिख दिया। अब क्या ये सही लिखा है, चेक करते हैं। ये हमारी ए एस टी सी है, ए एस टी सी, ठीक है, 90 प्लस थीटा लिखा है, 90 यहाँ पर होता है, तो 90 प्लस थीटा का मतलब सीधा चल रहा है, तो साइन यहाँ पर गिरेंगे आगे दूसरे वाले में, तो इसमें साइन और कॉस पॉजिटिव होते हैं, तो ये क्या है भाई, ये तो साइन है, तो ये पॉजिटिव ही होगा ना, तो प्लस का है ना। और देखिए साइन हमेशा 90 है, तो 90 में हमारा फंक्शन भी चेंज होगा, साइन का क्या हो गया, कॉस हो गया। तो मतलब फॉर्मूला यहाँ पर क्या लगा है कि साइन 90 प्लस थीटा कितना होता है, कॉस थीटा होता है। इसको चेंज कर दिया इसमें। और एक बात इसमें और भी देख लीजिए कि ए इंटू में यहाँ पर भी है, इंटू में यहाँ पर भी है, तो हम क्या कॉमन लेके इसे लिख सकते हैं? हाँ जी, कॉमन लेके लिख देते हैं। ये लीजिए, ए को कॉमन ले लिया, उसके बाद इसको कॉस ए एक्स को फॉर्मूले में तोड़ दिया sine pi by two plus A x. उसके बाद देखिए अब इसको तोड़ते हैं, इसके लिए भी भाई फॉर्मूला ही है हमारा। इसको इस देखिए यहाँ पर इसको हमने लिख दिया कॉस 90 प्लस थीटा, इसे भी देख लीजिए यहाँ पर क्या है, कॉस 90 प्लस थीटा कितना होता है, माइनस का साइन थीटा होता है। कैसे चेक करते हैं, हमने आपको बताया कॉस 90 प्लस थीटा होता है हमारा माइनस का साइन थीटा। देखिए कॉस 90 प्लस थीटा यहाँ पर है, सेकंड वाले में गिरेंगे तो इसमें साइन और कोसेक पॉजिटिव होते हैं। ये क्या है, ये तो कॉस है, ये ना ही साइन है ना ही कोसेक है, तो कैसा आया, ये देखिए माइनस लगा दिया ना, तो माइनस का साइन थीटा लिखा है ना, माइनस का साइन थीटा, और यहाँ पर देखिए हमने प्लस लगाया है, ठीक है। तो ये भी फॉर्मूला किसका हो जाएगा, cos 90 plus theta. Theta की जगह पर आपको ए एक्स लिखना होगा, ठीक। तो इसे हमने चेंज कर दिया, ए जो दोनों थे उन्हें हमने कॉमन ले लिया। ऐसे इसमें देखिए दोनों में ए स्क्वायर है, तो ए स्क्वायर क्या कर लेंगे, पहले तो कॉमन ले लेंगे, उसके बाद अब हम फॉर्मूला खोलते हैं। देखिए माइनस का साइन ए एक्स इसे बनाते हैं, तो इसे हमने लिख दिया sine two into pi by two plus A x, फिर प्लस लगाया, और ये जो माइनस का कॉस ए एक्स है इसे हमने लिख दिया cos two into pi by two plus का ए एक्स, ठीक है। तो इसे भी चेक करते हैं, देखिए टू से टू कैंसिल, टू से टू कैंसिल, मतलब कि ये क्या लिखा है, पाई प्लस ए एक्स लिखा है, पाई का मतलब 180, तो साइन 180 प्लस थीटा, ये क्या है, कॉस 180 प्लस थीटा, तो भाई इसे भी बताते हैं, साइन 180 प्लस थीटा और कॉस 180 प्लस थीटा कितना होता है। पहली बात कि दोनों कैसे हैं, 180 में है, तो 180 में फंक्शन चेंज नहीं होगा, साइन का साइन रहेगा, कॉस का कॉस रहेगा, ठीक है। प्लस माइनस चेक करते हैं क्या है, साइन 180 प्लस थीटा, 180 यहाँ पर होता है 180 प्लस थीटा मतलब यहाँ पर आएंगे तीसरे वाले में, इसमें क्या होता है टेन और कॉट पॉजिटिव होता है, तो लेकिन ये क्या है, ये तो हमारा साइन है ना, ना ही टेन है ना कॉट है, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, क्योंकि इसमें टेन और कॉट ही पॉजिटिव होते हैं, बाकी सारे कैसे होते हैं, नेगेटिव होते हैं, ठीक। उसके बाद देखिए आगे क्या लिखा है, अगला है, मतलब ये वाला फॉर्मूला हमारा सही है, साइन 180 प्लस थीटा क्या होता है, माइनस का साइन थीटा। देखिए साइन 180 प्लस थीटा लिखा है ना, माइनस का साइन थीटा। उसके बाद कॉस 180 प्लस थीटा होता है माइनस का कॉस थीटा। चेक करते हैं, देखिए ये है 180 प्लस थीटा, फिर से इसी में आएंगे, इसमें टेन पॉजिटिव होता है, कॉट पॉजिटिव होता है, ये है क्या, ये तो कॉस है, तो भाई ये भी क्या होगा, निगेटिव होगा। तो वही लिखा है कॉस 180 प्लस थीटा कितना होता है, माइनस का कॉस थीटा। तो इसमें अब देखेंगे तो सीक्वेंस आपको दिख रहा होगा और अब आप nth term निकाल लेंगे। कैसे, यहाँ ए की पावर वन है, इसमें ए की पावर टू है, थर्ड वाले में ए की पावर थ्री होगी, तो ऐसे ही nth term में ए की पावर कितनी होगी, एन होगी। उसके बाद देखिए साइन इसमें भी है, साइन इसमें भी है, तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, साइन आ जाएगा, भाई साइन भी लिख दिया। अब एंगल में देखिए, एंगल में यहाँ पर जब आप देखेंगे, देखिए अगर हम मल्टीप्लाई में वन लगा दें तो क्या कोई दिक्कत है, नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, मल्टीप्लाई करेंगे उतना ही आ जाएगा। तो वहाँ one time pi by two है, यहाँ two time pi by two है, तो जाहिर सी बात है थर्ड में three time pi by two होगा और एन में क्या हो जाएगा, एन टाइम एन बार हो जाएगा पाई बाई टू। प्लस है, प्लस का ए एक्स है तो ये तो सेम रहेगा, तो लिख दिया। फिर प्लस चल रहा है तो प्लस भी सभी में रहेगा, सेम रहेगा। कॉस है, इसमें भी कॉस है, तो nth term में भी क्या होगा, कॉस होगा। उसके बाद देखिए फिर से वही चीज, one time pi by two, two time pi by two, तो थ्री में three time pi by two, four में four time pi by two, और इसमें क्या आ जाएगा हमारा n time pi by two. फिर प्लस का ए एक्स सभी में है तो इसमें भी आ जाएगा। तो लीजिए ये हमारा एन टाइम निकाल दिया हमने, nth derivative निकाल दिया। लेकिन ये जो है, अगर ये हमें प्रूवमेंट नहीं दिया होता तो हम सवाल को यहीं तक छोड़ देते और हमारा सवाल हो जाता। लेकिन यहाँ पर आपको ये लाना पड़ेगा कैसे भी करके, क्योंकि ये आपको वाई एन इतना दे रखा है, तो इसे हम बनाने की कोशिश करेंगे। देखिए यहाँ पर एंगल कितना है, n pi, n pi by two plus a x, यहाँ पर एंगल कितना है, n pi by two plus a x. तो इसे एंगल में ले जाने, जब हम इसे एंगल में रखेंगे तो थोड़ा सा डिफिकल्ट रहेगा, समझने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। तो हम क्या करेंगे, इसे थोड़ी देर के लिए ए मान लेंगे, फिर बाद में जाकर उसकी वैल्यू रख देंगे। इस एंगल को हमने थोड़ी देर के लिए ए मान लिया, क्या करा, ए मान लिया। तो जब ए मानेंगे तो ये आ जाएगा वाई एन बराबर ए की power n sine A plus cos A. अब ट्वेल्थ क्लास में हमने कई सारे सवाल लगाए होंगे और उसमें अगर आपको याद होगा तो जब भी साइन और कॉस साथ में बनते हैं प्लस लगा होता है, तो हम इसे फॉर्मूला बनाने की, मतलब फॉर्मूले में इसे बनाने की कोशिश करते हैं। फॉर्मूला कैसे बनाते हैं देखिए, क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, देखिए यहाँ पर हमने लगाया अंडर रूट, इसमें लिखा साइन ए प्लस का कॉस ए का होल ऑफ स्क्वायर। क्या हम इसे ऐसे लिख सकते हैं? जरूर लिख सकते हैं। देखिए ध्यान से, दोनों लाइन सेम है, जैसा इधर वाला टर्म था वो तो सेम है। अगर हम यहाँ से अंडर रूट को स्क्वायर को कैंसिल कर दें, इतना ही तो आ जाएगा। तो इस चीज को ऐसे लिखा जा सकता है, लेकिन हमने इसे ऐसे क्यों लिखा, क्योंकि दोनों तो सेम थे। फॉर्मूला बनाने के लिए क्या, देखिए ये फॉर्मूला बन गया ना, ए प्लस बी का होल ऑफ स्क्वायर बन गया ना। क्या होता है, A square plus B square plus two A B. तो लगा देते हैं, ये आ जाएगा वाई एन बराबर ए की पावर एन, अंडर रूट लगाया, पहले क्या आता है ए स्क्वायर, ए स्क्वायर का मतलब sine square A plus cos square A plus का क्या होता है टू ए बी, मतलब कि two sine A cos A, ठीक है। फॉर्मूला लगा दिया sine square A plus cos square A plus two sine A cos A. अब उसके बाद देखिए ये फॉर्मूला एक और बन गया। आपने सर्वसमिका पढ़ी होगी कि sine square theta plus cos square theta कितना होता है, एक होता है। तो यहाँ पे sine square A plus cos square A कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो हम इसकी जगह पर क्या लिख देंगे, एक लिख देंगे। तो ये जैसा चल रहा है बाहर उसे तो वैसे ही रहने देंगे, इसको हमने लिख दिया एक, प्लस लगाए प्लस लगा लिया। फिर ये टू साइन ए कॉस ए, ये भी फॉर्मूला है, आपने पढ़ा होगा या अगर आपको ना याद हो तो लिख लीजिएगा, यहाँ पर बता देते। देखिए साइन टू ए का फॉर्मूला होता है two sine A cos A, ठीक है। तो साइन टू ए का होता है, तो इसकी जगह पर हम लिख सकते हैं ना क्या, साइन टू ए लिख सकते हैं। तो लिख दिया साइन टू ए, तो, अ, सही तरीके से लिखिएगा जिस तरीके से हम लगा रहे हैं। तो ये हमारा खोल दिया। तो देखा आपने, जब भी इस तरीके से कंडीशन बन रही हो फॉर्मूला बनाने की कोशिश करिए। फॉर्मूला बना लिया, ये हमारी सरसमिका थी तो वन रख दिया, ये भी फॉर्मूला बन गया साइन टू ए का, मतलब हमारा क्या आ गया वाई एन बराबर ए की पावर एन अंडर रूट में one plus sine two A, इतना आ गया। अब भी ये हमारा इसके जैसा नहीं है, अब भी कुछ ना कुछ कमी है, तो इसे भी पूरा करते हैं। देखिए ध्यान से, हमने ए किसे माना था, ए माना था n pi by two plus A x को। तो अब हम क्या कर रहे हैं कि ए की जगह वैल्यू डाल दे रहे हैं। तो इसके आगे का क्वेश्चन आप इसके नीचे ही सीक्वेंस में जैसे सॉल्व कर रहे हैं वैसे ही करिएगा। हम इधर साइड में कर देते हैं। देखिए वाई एन बराबर ए की पावर एन है, अंडर रूट में वन प्लस लिखा है, लग दिया। अब ए की जगह केवल ये वाली वैल्यू डाल दे रहे हैं क्योंकि अब जो हमारा फॉर्मूला लग, लगना था वो लग चुका है, थोड़ा सा बड़ा हमारा स्टेप हो जाता इसलिए हमने ए मान लिया एंगल में, ठीक है। तो अब ए की वैल्यू ये वाली डाल दे रहे हैं, तो ये आ जाएगा हमारा साइन टू चल रहा है हमारा, तो टू ऐसे ही रहने देंगे और ब्रैकेट में ये वाली वैल्यू आ जाएगी n pi by two plus का कितना चल रहा है ए एक्स लिख दिया। अब ये टू अंदर ले जाते हैं, जब ये टू अंदर ले जाएगा तो टू से टू ये वाला कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर लेकिन टू आ जाएगा मल्टीप्लाई में। तो अगला स्टेप ये आएगा ए की power n under root one plus sine एन पाई प्लस का टू ए एक्स। तो ये लीजिए, जब हम इस टू को अंदर ले गए तो इस तरीके से स्टेप दिखेगा, टू से टू कैंसिल, यहाँ पर टू मल्टीप्लाई में आ जाएगा, ये स्टेप आ गया। तो इसको अगर आप इसको देखेंगे तो पूरा लगभग स्टेप हमारा बन चुका है, बस अब आपको ये लेकर और आना है, ठीक है, ये और लेकर आना है इसमें, यानी कि केवल आपको ये वाला फॉर्मूला खोलना है। तो sine n pi plus two a x ये फॉर्मूला होता है, तो आप इसकी जगह डायरेक्ट आप ये लिख सकते हैं, मतलब ये फॉर्मूला है जैसे कि साइन पाई प्लस थीटा होता है, ऐसे ही sine two pi plus theta होता है, तो ऐसे ही sine n pi plus theta होता है। तो एन इसको अगर आप थीटा मान लें तो sine n pi plus theta कितना होता है, इतना होता है। तो भाई लिख दे रहे हैं यहाँ पर ए की पावर एन अंडर रूट में वन प्लस माइनस वन की power n sine two a x, ये आ गया है हमारा वाई एन, और इसे ही आप बॉक्स में बंद कर दीजिए और लिख दीजिए प्रूव्ड, ठीक है। हमने आपसे क्या कहा, ये क्या है, sine n pi plus theta है, तो एन पाई प्लस थीटा कितना होता है, माइनस वन की पावर एन साइन थीटा होता है। अब ये कैसे आया, तो थोड़ा सा इसके बारे में समझा देते हैं। देखिए हमने आपको क्या बताया, फिलहाल यहाँ तक लिख लीजिएगा, प्रूफ लिख लीजिएगा। और ये कैसे आया, तो आप क्या करें, इस तरीके से पेज के साइड में लाइन खींचिए, और जो अब हम आपको बता रहे हैं कि ये कैसे आया, जो हम अब आपको ओरल बता रहे हैं कि sine n pi plus theta कितना होता है, माइनस वन की पावर एन साइन थीटा होता है। कैसे आया तो वो समझ लीजिए, हम इसके नीचे बता रहे हैं, लेकिन आप जो वो स्टेप है पेज के साइड में लिखिएगा, ओके। तो देखिए हमने आपसे कहा कि साइन पाई प्लस थीटा कितना होता है, मतलब साइन 180 प्लस थीटा कितना होता है। देखिए ये है हमारी एस टी सी, 180 प्लस थीटा कितना होता है, 10 में जाएगा, मतलब 10 और कॉट पॉजिटिव होते हैं, बाकी सारे नेगेटिव होते हैं, मतलब ये आ जाएगा माइनस का साइन थीटा, ठीक है। उसके बाद देखिए अगर हम इसकी जगह पे लिख दें कि sine two pi plus theta कितना होता है, देखिए यहाँ पर टू पाई यहाँ पर होगा, टू पाई यहाँ पर होगा, टू पाई का मतलब 360 होता है, तो टू पाई का यहाँ पर मतलब है कि 360 प्लस थीटा करना है। तो आप इस तरीके से सीधा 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 चल के आए और टू पाई प्लस थीटा है, मतलब इसमें गिरेंगे आके पहले वाले चतुर्थांश पे, और पहले वाले चतुर्थांश में क्या होता है, सारे पॉजिटिव होते हैं, तो मतलब साइन का क्या हो जाएगा, साइन थीटा ही रहेगा। तो इसी तरीके से अगर sine three pi by theta निकालें या फोर पाई बाई थीटा निकालें तो सारे आपको साइन थीटा ही मिलेगा, बस प्लस और माइनस में चेंज होगा। तो हम इसका एन पाई अब कैसे निकालेंगे, देखिए यहाँ पर कितना है, ये वन टाइम है, तो ये टू टाइम हो गया, ऐसे थ्री टाइम फोर टाइम आप निकाल सकते हैं। और यहाँ पर देखिए हम इस माइनस वन को ऐसे भी तो लिख सकते हैं, मतलब माइनस का जो था माइनस को माइनस वन लिख दिया, वन से मल्टीप्लाई करेंगे उतना ही आ जाएगा। और यहाँ पर हमारा साइन थीटा प्लस का है, तो प्लस के लिए हम इसे क्या ऐसे नहीं लिख सकते, ऐसे भी तो लिख सकते हैं, माइनस वन का whole of square, minus one का होल ऑफ स्क्वायर का मतलब भी तो प्लस ही वन होता है, तो सीक्वेंस बनाने के लिए हम कर रहे हैं। तो ऐसे ही अगर आप एन निकालेंगे Sine n pi plus theta जब निकालेंगे तो देखिए यहाँ माइनस वन की पावर कितनी है, एक है, दूसरे वाले में पावर कितनी है, दो है, तो ऐसे ही एन वाले में माइनस वन की पावर कितनी होगी, एन होगी। उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या चल रहा है, साइन थीटा हमारा सब में है तो साइन थीटा तो भाई ऐसा ही रहेगा। तो समझ में आया, ये फॉर्मूला हमारा इस तरीके से बनता है। आपको क्या करना है, पहले पाई प्लस थीटा निकाल कर देखिए, टू पाई प्लस थीटा निकाल कर देखिए, उसके बेस पर हम एन पाई प्लस थीटा निकाल लेंगे। इसमें उसमें चेंज क्या है, इसमें देखिए सेम यही फॉर्मूला है, बस थीटा का काम कौन कर रहा है यहाँ पर, टू ए एक्स कर रहा है। तो पहले काम आप ये करिए, इस पूरे का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ये वाला जो काम है आपको कहाँ करना है, इस प्रूवमेंट के साइड में लाइन खींचेगा, दो तीन लाइनों में ये आ जाएगा, कर लीजिएगा, ठीक है, जिससे कि आपको याद हमेशा रहे कि ये जो बीच में स्टेप है इसको हटा के ये कैसे आ गया, ठीक। तो उम्मीद करते हैं आपको सारे क्वेश्चन अच्छे से समझा पाए होंगे। तीनों क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट थे और तीनों में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है क्योंकि ये एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। और आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। और इस क्लास में आपने ए एस टी सी के भी कुछ फॉर्मूले जाने, जिनको कुछ भी दिक्कत है तो कमेंट करके आप हमें बता सकते हैं। हम अगले क्लास में मिलेंगे, इनके और क्वेश्चंस की बात करेंगे। साथ में जो लेबनिज थ्योरम है, इस चैप्टर की सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरम जिससे एग्जाम में क्वेश्चन लॉन्ग में बनता है, ठीक है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसे हम अगले क्लास में शुरू करेंगे। तो इस क्लास में इतना ही रखते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।